अभी तक आपने तमाम नेताओं को देखा होगा, सुना होगा और उनसे मिले भी होंगे मगर आज आपको हमें एक साथ देश के लगभग सभी गोमूतर वाले नेताजी लोगों से मुलकात करवाएंगे और उनके दिव्वे ज्यान के बारे में भी बताएंगे गोमूतर वाले नेताजी की लिस्ट में सबसे पहले नाम आता है भोपाल से सांसर्थ, साधवी, प्रग्या सिंग, ठाकुर का माननीय जी का कहना है कि गोमूतर पीने से फेफड के अंदर का इंफेक्शन दूर हो जाता है बीपी शुगर जैसे विमारी तो खतमी हो जाती है और तो और गोमूतर सांसर जी के लिए साक्षात अम्रित समान है दूसरा नमबर आता है योगी जी के सबसे करीबी विधायक सुरेंट सिंग का ये बलिया से विधायक हैं और दावा करते हैं कि हर रोग की दवा गोमूतर है पस इंदिजार इस बात का है कि योगी जी इनको स्वस्थी मंतरी कब बनाएंगे तीसरा नमबर आता है उत्राखंट के विधायक महिंद्र भट का विधायक जी का यह कहना है कि गोमूतर पीने से कोरोना खतम हो जाएगा और उसका पुनर जनम भी नहीं होगा विधायक जी का यह ज्यान प्राप्त करके देभूमी शायद धन नहीं हो गई है चौथा नाम आता है बीजेपी विधायक देवेंद्र सिंग लोधी का यह बुलन चहर से विधायक है माननिय जी ने इतना अच्छा फॉर्मूला निकाला है कि डबलू एच्चो के विध्यानिकों का सर शरम से जुग गया होगा बस इंतिजार है राश्पती जी के पुरस्कार का फिलाल माननिय जी ने ये फॉर्मूला बता दिया कि हर रोज 25 मिलीलीटर गोमूत्र के सेवन से सारी बिमारिया दूर भाग जाएंगी पाच्छवा नाम आता है आसाम से बीजेपी विधायक सुमन हरीप्रिया का इन विधायक जी का दावा है गोमूत्र और गोवर से कोरोना वाइरस ठीक हो सकता है और कोरोना क्या? कैंसर को भी विधायक जी ठीक कर सकती है छटा नाम आता है बंगाल के भाजपा अध्याक्ष दिली भोश का बीजेपी के अध्याक्ष जी का कहना है हमें स्वस्थ रहने के लिए गोमूत्र पीना चाहिए मगर उसके बाद भी अध्याक्ष जी कोरोना संक्रमित हो गए यह तो वह नाम थे जो जिम्मेदार और जवाब दे हैं मगर लिस्ट बहुत लंबी है अगर इस तरीके से हम सबका नाम बताना शुरू कर देंगे तो आप भी सुन-सुन कर ठक जाएंगे फिर भी हम उन सभी महान लोगों से माफी मागना चाहते हैं जिन लोगों का नाम हम इस लिस्ट में नहीं डाल पाए और वैं चाहते हैं कि उनका नाम भी इस लिस्ट में होना चाहिए तो कृपिया आप हमें कमेंट करके अपना नाम बता सकते हैं और अगली स्टोरी में हम आपका नाम जरूर डाले बता सकते हैं झाल झाल